तो दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने सीख लिया था कि किस तरीके से वॉइस को हम पहचान सकते हैं, ये एक्टिव वॉइस में है या फिर पैसिव वॉइस में। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल पर आप ऑब्वियसली विजिट कर सकते हैं या फिर सर्च कर लीजिए एक्सरसाइज टू सिक्सटीन, ओके, तो टू हंड्रेड सिक्सटीन तो आप लोगों को मिल जाएगा। मतलब दो सौ सोलह में हमने क्या बता दिया है, वॉइस को हम किस तरीके से पहचान सकते हैं। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं इस वीडियो को, और इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम देखेंगे कि पैसिव और एक्टिव में हम किस तरीके से बना सकते हैं। चलिए, तो राम पढ़ता है, तो ये आपको पता ही है कि ये एक्टिव में, अगर आपने उस वीडियो को देखा है कैसे, वो आप लोग उस वीडियो को देख करके समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये एक्टिव में हम क्या करते हैं, जैसा हमारा सेंटेंस का फॉर्म होता है, या फिर इंडेफिनिट में हो, पास्ट में हो, या फिर फ्यूचर में हो, या फिर अदर कुछ हो, तो वो सेम टू सेम बन जाता है। जैसा कि यहाँ पर राम पढ़ता है तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है, तो राम रीड्स, ओके। चलिए, तो सेकेंड हमारा है कि राम को पढ़ाया जाता है, ये मुझे पता है कि ये पैसिव में है। कैसे है आप लोगों को पता है क्या करना है। तो पैसिव के लिए हम जो है सब्जेक्ट के, देखिए किस तरीके से हम यूज करते हैं, subject plus am is are. अब जब प्रेजेंट में है तो हम एम इज आर का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे, एम इज आर का यूज करेंगे। तो लिखेंगे am is are plus verb, ठीक है, plus verb three, verb three मतलब वर्ब का तीसरा फॉर्म, ओके, लगाना आप लोगों को। तो चलिए बनाते हैं, राम इज टॉट, टीच का जो थर्ड रूप होता है क्या होता है, टॉट होता है। चलिए नंबर थ्री, मैं प्यार करता हूँ, तो आप लोगों को ऑब्वियसली पता है आई लव यू, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, मैं तुम्हें प्यार नहीं करता, मैं प्यार करता हूँ, आई लव। नंबर फोर, मुझे प्यार किया जाता है, तो ये पैसिव में है तो बनाएंगे I am loved, I am loved. Love का लव, ठीक है, लव का जो है तीसरा रूप लव्ड होता है, love loved loved, okay. Number five, वह पीटता है, तो कैसे बनाएंगे, ही वैक्सेज, ही वैक्सेज। अब ये देखिए किसमें आ जाता है, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में आ जाता है इसलिए। नंबर सिक्स, उसे पीटा जाता है, तो ये पैसिव में आ गया, तो बनाएंगे he is waxed, he is waxed. Number seven, वे लोग पेड़ काटते हैं, तो कैसे बनाएंगे, दे कट द ट्रीज, ये प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में है। नेक्स्ट हमारा पेड़ काटा जाता है, तो ये पैसिव में आ गया, तो बनाएंगे trees are cut, trees are cut. Cut का जो है तीनों रूप एक ही होता है, cut cut cut, okay. Number nine, शिक्षक अंग्रेजी पढ़ाते हैं, तो बनाएंगे the teacher teaches English, teacher teaches English. अब ये इंग्लिश जो है हमारा सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है, ओके।
ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में था तो हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में से बना लिया है, लेकिन अब जो है हमारा पैसिव में आ गया। अंग्रेजी पढ़ाई जाती है, बनाएंगे English is taught, English is taught, third रूप लगाएंगे। नंबर 11, लड़के पढ़ाए जाते हैं तो बनाएंगे boys are taught, boys are taught. ये हमारा जो है पहले से किस में है, पैसिव में है। नंबर 12, धान उपजाया जाता है तो बनाएंगे paddy is grown, paddy is grown, third रूप लगाएंगे, ऑब्वियसली ये भी पैसिव में है। नंबर 13, भिखारी खिलाए जाते हैं तो बनाएंगे beggars are fed, beggars are fed. Number 14, सड़कें मरम्मत की जाती है, ये भी हमारा पैसिव में है तो बनाएंगे roads are repaired, roads are repaired. Number 15, पेड़ लगाए जाते हैं तो बनाएंगे trees are planted, trees are planted. Number 16, घोड़े बेचे जाते हैं तो बनाएंगे हॉर्सेज आर सोल्ड। अब यहाँ पर आप द भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नंबर 17, हमारी मदद की जाती है तो बनाएंगे वी आर हेल्प्ड, ठीक है, we are helped. Number 18, Sita की प्रशंसा की जाती है तो बनाएंगे Sita is praised, Sita is praised. Number 19, अच्छे छात्रों को पुरस्कृत किया जाता है तो ये भी वही है, बनाएंगे गुड स्टूडेंट्स आर रिवॉर्डेड, ये भी पैसिव में है। नंबर 20, हम लोग क्रिकेट खेलते हैं, ये हमारा पैसिव में नहीं है, ये नॉर्मल है तो बनाएंगे we play cricket. Number 21, हम लोगों के द्वारा क्रिकेट खेला जाता है तो बनाएंगे cricket is played by us, हम लोगों के द्वारा। नंबर 22, राम मुझे पढ़ाता है तो बनाएंगे राम टीचेज मी। ये किस में आ गया, ये आ गया हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। ओके, नंबर 23, मैं राम के द्वारा पढ़ाया जाता हूँ तो बनाएंगे I am taught by Ram. Okay, ये भी पैसिव में है। नंबर 24, हमारे देश में गेहूं उपजाया जाता है तो बनाएंगे wheat is grown is our country, wheat is grown by sorry grown in our country, ये भी पैसिव में था। नंबर 25, बंगाल में चाय हर जगह मिलती है तो बहुत सिंपल है, tea is found everywhere in Bengal. Number 26, Nepal में भी हिंदी बोली जाती है तो बनाएंगे Hindi is also spoken in Nepal. तो वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करें, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और हम आप लोगों के लिए इतना मेहनत करते हैं तो प्लीज़ इतना तो बनता है। ओके, तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।